तो आइए दोस्तों देखते हैं रीजनिंग के टॉप फाइव क्वेश्चन। देखिएगा दोस्तों, पहला क्वेश्चन है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इस टाइप के हमेशा प्रश्न पूछे जाते हैं। दोस्तों ये मैथमेटिकल रीजनिंग के अंतर्गत आता है, ठीक है, यानी रीजनिंग के भी सेक्शन में क्वेश्चन ये पूछा जाता है और मैथ के भी सेक्शन में ये क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। बहुत ही इंपॉर्टेंट टाइप का क्वेश्चन है। क्वेश्चन पढ़िए, क्वेश्चन कह रहा है एक चींटी तीन मीटर चलती है और फिर चार मीटर ऊंचे एक वृक्ष पर चढ़ती है, वह अपने, ठीक है, कह रहा है अपने मूल स्थान से वह कितनी दूरी पर है। इस पे दोस्तों दो टाइप के प्रश्न बनते हैं, ठीक है, पहला टाइप का और दूसरा टाइप का, ठीक है। तो पहला टाइप का कौन सा बनता है, ये वाला जो क्वेश्चन है इसको मैं सॉल्व करने की कोशिश कर रहा हूं और आप दोस्तों क्या करिएगा, समझने की कोशिश करिएगा, ठीक है। देखिए कह रहा है एक चींटी तीन मीटर चलती है, क्या होती है दोस्तों, एक चींटी तीन मीटर चलती है, यानी मान लेंगे दोस्तों चींटी इस पॉइंट से चल रही है, कितना मीटर चली है दोस्तों, तीन मीटर चली है और फिर चार मीटर ऊंचे वृक्ष पर चढ़ती है। ये वृक्ष मान लेंगे दोस्तों चार मीटर का है, कितने मीटर का है, चार मीटर ऊंचे वृक्ष पर चढ़ जाती है। और प्रश्न अब क्या पूछ रहा है, प्रश्न देखिए पूछ रहा है अपने मूल स्थान से वह कितनी दूरी पर है। मूल स्थान यानी कि ये वाला है, यहाँ पे जहां से चलना स्टार्ट की है और यहाँ पे पूछ रही है वह कितनी दूरी पर है। तो ये दूरी कहने का मतलब ज्यादातर स्टूडेंट क्या करते हैं, जोड़ लेते हैं, तीन मीटर चली इधर, चार मीटर चली इधर, चार तीन क्या हो गया दोस्तों सात, और सात मीटर आंसर देखते हैं तुरंत टिक कर देते हैं और आंसर गलत हो जाता है। ये ऐसा प्रश्न ये नहीं पूछ रहा है। प्रश्न अगर जो पूछता हुआ कुल कितनी दूरी चली तब तो इसका आंसर हो जाता सात मीटर। पहला टाइप का ये प्रश्न बनता है, वह कुल कितनी दूरी चली, इतना आसान तो पूछेगा नहीं पेपर में। ये क्या पूछता है दोस्तों, वह मूल स्थान से कितनी दूरी पर है, यानी कि ये वाला दूरी पूछ रहा है, ये वाला जो दूरी देखिए जो मैं रेखा खींच रहा हूं ना, ये वाला, ये वाला दूरी पूछ रहा है, यहां से यहां तक की दूरी कितनी है ये चीज पूछता है। तो दोस्तों जब ये पेड़ पे चढ़ी है तो यहां पे क्या हो गया दोस्तों, 90 डिग्री का एंगल बन गया है। कहने का मतलब है दोस्तों ये चार है ना, ये लंब है और ये आधार है, और 90 डिग्री के सामने वाला ये जो दोस्तों एंगल है ये क्या है दोस्तों, कर्ण है। तो कर्ण क्या होता है, कर्ण का मान कैसे निकाला जाता है, तो कर्ण बराबर दोस्तों होता है अंडर रूट लंब का स्क्वायर प्लस आधार का स्क्वायर। कहने का मतलब है कर्ण, कर्ण बराबर क्या होता है दोस्तों, कर्ण बराबर क्या होता है, देखिएगा कर्ण बराबर क्या होता है, कर्ण कैसे निकाला जाता है, अंडर रूट में लंब का स्क्वायर, यानी कि चार का स्क्वायर क्या होगा सोलह, और प्लस आधार का स्क्वायर तीन का स्क्वायर क्या हो जाएगा नौ, सोलह नौ दोस्तों क्या हो जाएगा, सोलह नौ पच्चीस हो जाएगा। अंडर रूट पच्चीस का मान क्या होता है दोस्तों, पच्चीस का मान होता है पांच। तो ये दूरी क्या हो जाएगी दोस्तों, पांच मीटर हो जाएगी। समझने की कोशिश कीजिएगा, ये दूरी क्या हो जाएगी दोस्तों, पांच मीटर हो जाएगी। और पांच मीटर किस ऑप्शन में दिया है, ऑप्शन नंबर पहले में दिया है, तो आपका ऑप्शन नंबर पहले क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। तो मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों आप इस प्रश्न को अच्छे से समझ गए होंगे। एक बार और समझाने की कोशिश कर रहा हूं, समझिएगा, इसके लिए पेन उठाने की भी जरूरत नहीं होती है। कैसे सॉल्व किया जाता है, तीन मीटर चली है, फिर चार मीटर ऊंचे वृक्ष पर चढ़ गई है और ये दूरी पूछ रहा है, तीन, ये चार। तो क्या करेंगे दोस्तों, चार का स्क्वायर क्या होता है? सोलह, तीन का स्क्वायर क्या होता है दोस्तों? नौ। सोलह नौ क्या होगा दोस्तों? पच्चीस। इसको अंडर रूट में रख लेंगे, ठीक है? अंडर रूट ट्वेंटी फाइव का वैल्यू क्या होता है दोस्तों? पांच, ठीक है? तो ये कण इस ऐसे आ जाएगा, ये पांच, यानी कि ये दूरी जो होगी दोस्तों यहां से यहां तक की ये पांच मीटर होगी, यानी कि चींटी दोस्तों मूल स्थान से वो कितनी दूरी पर है? तो पांच मीटर की दूरी पर है। और पांच मीटर ऑप्शन नंबर ए में दिया तो आपका ऑप्शन नंबर ए दोस्तों क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। और इस टाइप के दोस्तों हमेशा प्रश्न पूछे जाते हैं, तो मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों इस प्रश्न को आप बहुत ही अच्छे तरीके से समझ गए होंगे। अगला क्वेश्चन देखिएगा, दूसरा क्वेश्चन है, दूसरा क्वेश्चन आपका सीरीज से है, यह भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यह भी पूछा गया क्वेश्चन है। देखिए प्रश्न है, नीचे दी गई श्रृंखला में प्रश्न चिन्ह के स्थान पर कौन सी संख्या आएगी? प्रश्न चिन्ह है कहाँ? देखिए प्रश्न चिन्ह यहाँ श्रृंखला में दिया गया है और यहीं पे पूछ रहा है कि कौन सी संख्या आएगी। तो दोस्तों सीरीज से रिलेटेड कभी भी आपके पेपर में प्रश्न है तो आप क्या करेंगे, सीरीज को देखेंगे, सीरीज कैसे आगे चल रही है। तो जैसे दोस्तों ये सीरीज कैसे चल रही है देखिएगा, तीन है दोस्तों, तीन के बाद पांच, पांच के बाद छह, छह के बाद दोस्तों बारह हुआ, फिर बारह, उसके बाद प्रश्नवाचक चिन्ह चौबीस छब्बीस। यानी कहने का मतलब है अगर जो आप डिफरेंस देखें दोस्तों, यानी अंतर देखें तो तीन के बाद पांच हुआ दो, फिर पांच के बाद छह एक, छह के बाद दोस्तों बारह हुआ छह, बारह के बाद दोस्तों बारह है यानी कि जीरो, फिर उसके बाद प्रश्नवाचक चिन्ह, उसके बाद से दोस्तों चौबीस और छब्बीस है यानी कि दो इधर, ठीक है। यानी ये यहाँ पे आपको कुछ नजर नहीं आ रहा होगा इस टाइप से कि ये सीरीज कैसे आगे बढ़ रही है या घट रही है, कुछ भी यहाँ पे आपको समझ में नहीं आएगा। यहाँ पे देखेंगे दोस्तों दो एक छह जीरो ऐसे कोई कुछ भी नहीं समझ में आ रहा है। जब इस टाइप से आपके सीरीज सामने आ जाए और दिखे कुछ भी जब समझ में ना आए तब क्या किया जाता है दोस्तों, देखिएगा तब किया जाता है हम एक एक संख्या को छोड़ के सीरीज को सॉल्व करते हैं। कहने का मतलब है तीन के बाद दोस्तों हम पांच छोड़ देंगे छह, ठीक है, छह के बाद दोस्तों बारह छोड़ देंगे, ये वाला ये वाला बारह लेंगे, फिर बारह के बाद दोस्तों ये प्रश्नवाचक चिन्ह छोड़ के चौबीस, ठीक है। यानी कहने का मतलब है देखिए क्या हुआ, तीन दूना के छह, छह दूना के बारह, बारह दूना के चौबीस, यानी क्या हो रहा है मल्टीप्लाई टू हो रहा है, यानी कि दो गुना हो रहा है, तीन दूना के छह, छह दूना के बारह, बारह दूना के चौबीस, ठीक है। अब देखिए अब क्या करेंगे, दूसरे बार दूसरा जो है जो बचा है बीच वाला उसे हम लेके चलेंगे। कहने का मतलब है पांच के बाद दोस्तों बारह हुआ, यानी क्या हुआ है दोस्तों पांच के बाद बारह, यानी कि यहाँ पे मल्टीप्लाई नहीं हो रहा है, जुड़ जुड़ा है, कितना जुड़ा है दोस्तों, पांच में सात जोड़ेंगे तो बारह हो जाएगा, यानी सात जुड़ा है। बारह के बाद दोस्तों क्या होगा, इसमें भी सात अगर जो जोड़ दे तो यहाँ पे दोस्तों क्या हो जाएगा, उन्नीस हो जाएगा, और उन्नीस के बाद दोस्तों सात जोड़ दे तो क्या हो जाएगा दोस्तों, छब्बीस हो जाएगा, और छब्बीस यहाँ पे दिया हुआ है, तो यहाँ पे प्रश्नवाचक चिन्ह पे भरी जाने वाली संख्या क्या हो जाएगी, उन्नीस हो जाएगा। और उन्नीस किस ऑप्शन में दिया है, तो ऑप्शन नंबर पहले में दिया है, तो आपका ऑप्शन नंबर पहले दोस्तों क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। तो इस टाइप से सीरीज आपको एकदम अच्छे से समझ में आ गई होगी और ये सीरीज कैसे चली है पूरा आपको क्लियर हो गया होगा। तो मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों आप इस प्रश्न को बहुत ही अच्छे तरीके से समझ गए होंगे। क्या किया जाता है दोस्तों, जब सीरीज ना समझ में आए तो एक एक संख्या को छोड़ के सॉल्व किया जाता है, तब सीरीज समझ में आने लगती है, ठीक है। और इसका आंसर क्या हो जाएगा, उन्नीस हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, तीसरा क्वेश्चन। और दोस्तों मैं आपको बता दूं, प्रश्न सॉल्व करने से पहले क्या किया करिए, वीडियो को पॉज कर दिया करिए, अपने आप से भी सॉल्व करने की कोशिश किया करिए, ठीक है। अपने आप से सॉल्व करने की कोशिश करेंगे तो आपके अंदर सोचने समझने की शक्ति विकसित होगी, तो आप पेपर में क्या होगा, आपको हिचकिचाहट नहीं होगी, हेजिटेशन नहीं होगी, आप प्रश्नों को पेपर में भी अच्छे से सॉल्व करने लगेंगे। तो अपने आप से भी सॉल्व करने की कोशिश किया करिए, बुक से भी प्रैक्टिस किया करिए, ठीक है। देखिए तीसरा क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है और आपको प्रश्न दोस्तों अच्छे लग रहे हैं तो वीडियो को अभी लाइक कर दीजिए और ज्यादा से ज्यादा आप दोस्तों शेयर किया करिए। लाइक शेयर करते हैं तो दोस्तों हमें मोटिवेशन मिलता है कि आपको वीडियो पसंद आ रही है। और किसी टॉपिक में आप विशेष रूप से कमजोर है तो उस टॉपिक का नाम यानी चैप्टर का नाम भी कमेंट कर देंगे तो भी चैप्टर मैं बहुत जल्द कंप्लीट करा दूंगा, ठीक है। देखिए तीसरा क्वेश्चन है, नीचे दी गई प्रश्न का सही वेन आरेख बताएं। वेन डायग्राम बनाना है, किसका? घोड़ा, बंदर, बाघ, ठीक है। दोस्तों वेन डायग्राम से रिलेटेड आपके पेपर में कभी भी प्रश्न आएगा तो आपको ये करना क्या होता है, वेन डायग्राम से रिलेटेड जो शब्द दिए जाते हैं, यानी जिसके बीच आपको वेन डायग्राम बनाना होता है। जैसे इसमें घोड़ा दिया है, बंदर दिया है, बाघ, इसके बीच दोस्तों हम देखते हैं कि संबंध कैसा है, एक दूसरे के बीच ये एक दूसरे से कैसे संबंधित है, बस ये चीज पता लगा लेंगे तो इसका आंसर भी आप दे लेंगे, ठीक है। तो देखिए घोड़ा क्या होता है दोस्तों, बंदर क्या होता है, बाघ क्या होता है। देखिए और ज्यादातर स्टूडेंट क्या सोचते हैं, देखिए बड़ा छोटा सोचने लगते हैं, यानी कि घोड़ा बड़ा होता है उसके अंदर क्या कर लेते हैं दोस्तों, बाघ को कर लेते हैं, उसके बाद बंदर कर लेते हैं, ऐसे वेन डायग्राम नहीं। ये आपको बड़ा छोटा नहीं पूछ रहा है, वेन आरेख पूछ रहा है, यानी कि वेन डायग्राम पूछ रहा है, यानी इसके बीच संबंध पूछ रहा है। तो इसका इमेज ऐसे नहीं होगा, ऐसे गलत हो जाएगा। देखिए ये घोड़ा क्या होता है, बंदर क्या होता है, बाघ क्या होता है। घोड़ा दोस्तों एक जानवर होता है, बंदर भी एक जानवर होता है और बाघ भी क्या होता है दोस्तों, एक जानवर होता है, ठीक है। और ये सब अलग अलग होते हैं, इनमें किसी प्रकार का रिलेशन नहीं होता है, यानी संबंध नहीं होता है। तो एक देखिए सर्कल कैसे बनाएंगे और इसको सर्कल से प्रदर्शित किया जाता है। तो एक घोड़ा का सर्कल हो जाएगा, फिर एक बंदर का सर्कल हो जाएगा और एक बाघ का सर्कल हो जाएगा, यानी अलग अलग इसका सर्कल हो जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों इस टाइप से अलग अलग सर्कल देखिए किस ऑप्शन में दिया है, तो आपका देखेंगे दोस्तों ऑप्शन नंबर बी देखेंगे तो ऑप्शन नंबर बी में दिया है अलग अलग सर्कल, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर बी क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा, यानी इनके बीच कोई संबंध नहीं होता है, ये सब अलग अलग जानवर है। तो इस टाइप का वेन डायग्राम किस टाइप से बनेगा, ऑप्शन नंबर बी की तरह। तो आपका ऑप्शन नंबर बी दोस्तों क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। तो मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों आप इस प्रश्न को भी बहुत अच्छे तरीके से समझ गए होंगे और इस टाइप के भी प्रश्न आपके पेपर में आएगा तो आप अच्छे से सॉल्व कर लेंगे। अगला क्वेश्चन देखिएगा, अगला क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है। और अगला क्वेश्चन देखने से पहले दोस्तों जो नए स्टूडेंट है उनके लिए बता दूं दोस्तों, ये पंचम पब्लिशर की ई बुक है, आपके आगामी सब के नंबर दिया गया है, कोशिश किया जाता है, ज्यादा टाइम नहीं दिया जाता है, ठीक है। देखिए इसमें टाइम नहीं लगेगा, प्रश्न को पढ़िएगा। प्रश्न कह रहा है नीचे दी गई श्रृंखला में अगला संख्या क्या होगा, यानी ये श्रृंखला दी गई है दोस्तों और इसमें पूछ रहा है कि यहाँ प्रश्नवाचक चिन्ह है, यानी कि यहाँ पे कौन सी संख्या आएगी। तो इसके लिए क्या करेंगे दोस्तों, सीरीज के संख्याओं को ध्यान से देखेंगे, सीरीज कैसे आगे चल रही है। कहने का मतलब इसमें देखिए पहले में क्या दिया है five eight nine six five four two three seven, उसके बाद दोस्तों है eight nine six five four two three seven, उसके बाद है eight nine six five four two three, उसके बाद दोस्तों है nine six five four two three, उसके बाद प्रश्नवाचक चिन्ह, ठीक है, ये दिया है। तो इसमें आप थोड़ा सा अगर दोस्तों थोड़ा सा दिमाग लगाएंगे, ध्यान लगाएंगे तो क्या होगा दोस्तों, ध्यान से देखेंगे तो आपको दिख जाएगा, ठीक है। क्या दिख जाएगा, यानी ये जो श्रृंखला है, ये जो पहला वाला संख्या है, ठीक है, अगर जो ध्यान से देखो उसके बाद दूसरे वाले में क्या हुआ है, यहाँ पे दोस्तों जो यहाँ पे आपको फाइव दिख रहा है ना, ये वाला फाइव पहला वाला संख्या इसमें काट दिया है, तो यानी दूसरे में क्या किया है, पांच को नहीं लिखा है, फाइव को नहीं लिखा है, एट से स्टार्ट किया है और यहां तक लिखा है एट नाइन, देखिए लिखा है ना eight nine six five four two three seven, ये लिखा है ना eight nine six five four two three seven, ये चीज लिखा हुआ है, ठीक है। अब आगे क्या किया है दोस्तों, आगे देखिएगा, आगे देखिए दोस्तों एट नाइन सिक्स लिखा है, फाइव फोर टू थ्री तक लिखा है, सेवन को नहीं लिखा है। समझ रहे हैं ना ये कर क्या रहे, यानी कि पहले वाले में क्या किया, पहला संख्या हटा दिया, दूसरे वाले में क्या किया, लास्ट वाला हटा दिया, तीसरे वाले में क्या किया दोस्तों, देखिए तीसरे वाले में क्या किया है, आगे देखिएगा, यहाँ पे तीसरे वाले में क्या किया है, यहाँ पे लास्ट वाला ही संख्या को इसको जब हटा दिया है, फिर चौथे वाले में क्या किया है, ये चीज देखिएगा, ध्यान से देखिएगा, एक बार और समझाने की कोशिश करो। पहले वाले में दूसरे पहले में क्या किया, दूसरे वाले में क्या कर दिया दोस्तों, ये वाला पहला पांच को हटा दिया और पूरा लिख दिया, ठीक है, यानी कि यहाँ पे इतना लिख दिया। फिर इसमें क्या किया दोस्तों, सेवन को हटा दिया, यानी कि लास्ट वाले को हटा दिया और इतना लिख दिया। उसके बाद दोस्तों चौथे वाले में क्या किया है, चौथे वाले में देखेंगे दोस्तों, ये चौथे वाले में क्या किया है, यानी कि एट को हटा दिया है, ये वाला एट को हटा दिया है और पूरा लिख दिया है। और लास्ट वाले में दोस्तों क्या किया है, लास्ट वाले में देखने की कोशिश करेंगे, देखिए अब इसके बाद से क्या करेंगे, यानी कि एट को हटा दिया है, नाइन सिक्स फाइव फोर, ये देखिएगा nine six five four two three लिख दिया है। उसके बाद दोस्तों हम लास्ट वाले यानी जहां प्रश्नवाचक चिन्ह यहाँ पे क्या होगा आपको बताना है, ठीक है, समझने की कोशिश कीजिए, एक बार और समझाता हूं। यहाँ पे पांच काट दिया है, दूसरे वाले में यहाँ पे पांच काट के और यहाँ पे पूरा लिख दिया है, ठीक है। तो इसमें क्या किया दोस्तों, सेवन को काट दिया है, पूरा लिख दिया है। फिर क्या किया है दोस्तों, यहाँ पे दोस्तों एट को काट के यहाँ पे लिख दिया, ठीक है। इसमें हम क्या करेंगे दोस्तों, थ्री को काट देंगे, जितना बचा वो लिख देंगे। कहने का मतलब है दोस्तों ये बचा क्या क्या दोस्तों, nine six five four two, nine six five four two इसका राइट आंसर होगा, जो कि ऑप्शन नंबर डी में दिया है। तो आपका ऑप्शन नंबर डी दोस्तों क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। तो इस टाइप के भी प्रश्न आए दोस्तों तो आप ऐसे सॉल्व कर सकते हैं। एक बार समझ लीजिएगा, ज्यादा कुछ नहीं किया है, बस फाइव काटा है फिर लिख दिया, ठीक है। फिर इसमें क्या किया है दोस्तों, सेवन को काटा है लिख दिया, ठीक है। फिर इसमें क्या किया है दोस्तों, एट को काटा है लिख दिया। फिर आगे क्या करेंगे दोस्तों, थ्री को काटेंगे लिख देंगे, ठीक है, थ्री को काटेंगे लिख देंगे, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा। देखिए दोस्तों बहुत ही आसान क्वेश्चन है और ये बहुत बार पूछा जा चुका है और मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों इस प्रश्न को आप बहुत ही अच्छे तरीके से समझ गए होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा दोस्तों, पांचवा क्वेश्चन कैलेंडर से है और मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और रेलवे एग्जाम में यह प्रश्न पूछा जा चुका है। देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है, यदि 30 जनवरी 2023 गुरुवार रहा हो, गुरुवार मतलब क्या होता है दोस्तों? बृहस्पतिवार होता है, ठीक है, बृहस्पतिवार रहा हो तो 2 मार्च 2013 को कौन सा दिन था, ये चीज पूछ रहा है। तो दोस्तों इस टाइप के प्रश्नों को कैसे सॉल्व किया जाता है, देखिए अगर जो इस टाइप के प्रश्न आए तो आपको किया क्या जाता है, करना क्या होता है दोस्तों, करना क्या चाहिए। देखिए 30 जनवरी 2013 से 2 मार्च 2013 तक हम दिन निकालेंगे, कितने दिन होंगे, ठीक है, ये चीज इनके बीच की दिन निकालेंगे। तो देखिए यहाँ पे आप करना क्या है, 30 जनवरी यानी कि जनवरी टोटल कितने दिन का होता है दोस्तों, जनवरी कितने दिन का होता है? 31 दिन का होता है। जनवरी कितने दिन का होता है? 31 दिन। और 30 दिन तो बीत गया, बचा इसमें कितना दिन दोस्तों? एक दिन। फरवरी कितने दिन का होता है दोस्तों? 28 या 29 दिन का। लीप ईयर जो होता है दोस्तों उसमें फरवरी होता है 29 दिन का। और लीप ईयर कैसे निकालते हैं, कैसे पहचानते हैं? तो दो दोस्तों जो वर्ष होता है, जैसे यहाँ 2013 है, अगर जिसमें पूरा पूरा भाग चला जाएगा तो ये लीप ईयर होगा। इसमें दोस्तों चार से, चार से किससे दोस्तों, चार से पूरा पूरा भाग चला जाएगा जिसमें वो क्या होता है लीप ईयर। जैसे 2012 में पूरा पूरा चार से भाग चला जाएगा, ठीक है। 2020 है, दो हज़ार, 2012, 2016, 2020, ये क्या हुआ दोस्तों, ये सब लीप ईयर होते हैं और इसमें चार से पूरा पूरा भाग चला जाता है। तो इसमें फरवरी माह कितने दिन का होता है? 29 दिन का होता है। लेकिन 2013 क्या है, लीप ईयर नहीं है, तो इसमें फरवरी माह कितने दिन का होगा? 28 दिन का। तो फरवरी में कितना दिन बचा दोस्तों? 28 दिन। और पूछ क्या रहा है दोस्तों, 2 मार्च को, फरवरी के बाद आएगा मार्च, 2 मार्च यानी कि 2 मार्च में 2 दिन, ठीक है। अब इसको जोड़िए, कितना दिन हुआ? एक अट्ठाईस दो जोड़ेंगे, एक अट्ठाईस उनतीस, उनतीस दो इकतीस, कितना दिन हो गया दोस्तों? 31 दिन। अब क्या करेंगे दोस्तों, इसके बीच का दिन कितना आ गया? 31 दिन आ गया। हम 31 को क्या करेंगे दोस्तों, 7 से भाग करेंगे। 7 से क्यों भाग करते हैं? सप्ताह में 7 दिन होते हैं, प्रत्येक सप्ताह के बाद वही दिन रिपीट करने लगता है, इसलिए दोस्तों क्या करते हैं, 7 से भाग करेंगे। 31 को दोस्तों 7 से भाग करेंगे तो क्या होगा, 7 चौक 28 हो जाएगा। और यहाँ पे शेषफल में क्या बचेगा, शेष क्या बचेगा, 31 में से 28 घटाएंगे तो क्या हो जाएगा, 3 बचेगा। ये जो 3 दिन बचा ना, इसी को क्या करेंगे, गुरुवार में जोड़ देंगे। गुरुवार यानी कि बृहस्पतिवार में 3 दिन जोड़ेंगे। एक दिन जोड़ेंगे तो क्या होगा दोस्तों, शुक्रवार। 2 दिन जोड़ेंगे शनिवार, तीसरा दिन जोड़ेंगे रविवार। रविवार किस ऑप्शन में दिया है, तो ऑप्शन नंबर डी में दिया है। तो आपका ऑप्शन नंबर डी दोस्तों क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। तो मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों इस प्रश्न को भी आप अच्छे से समझ गए होंगे, और इस टाइप के भी प्रश्न आएगा तो आपके पेपर में कभी भी पूछा जाएगा तो आप सॉल्व कर लेंगे। ज्यादा कुछ नहीं किया जाता है, बस इनके बीच का दिन देखा जाता है, टोटल कितने दिन है। जैसे इसमें एक दिन बचा जनवरी में, फरवरी में 28 दिन बचा। देखिए बिना पेन उठाए भी सॉल्व कर सकते हैं। देखिए क्या बचा दोस्तों, जनवरी में कितना दिन बचा, एक दिन। फरवरी में कितना दिन है, 28 दिन। मार्च में किस मार्च को पूछ रहा है, 2 मार्च को, 2। इसको जोड़ लेंगे बस यही, ठीक है, जोड़ेंगे एक अट्ठाईस दो क्या हो जाएगा दोस्तों, 31 हो जाएगा। और 31 को दोस्तों क्या करेंगे, 7 से भाग करेंगे। किससे भाग करेंगे दोस्तों, 31 को सात से भाग करेंगे तो सात चौक क्या हो जाएगा दोस्तों, अट्ठाईस हो जाएगा। और यहाँ पे शेष में क्या बचेगा, तीन दिन। जो शेष में दोस्तों बचता है वही हम इसमें जोड़ देते हैं गुरुवार में। गुरुवार में तीन दिन जोड़ेंगे तो हो जाएगा रविवार, इसका रविवार। अगर जो दोस्तों शेष में कुछ भी ना बचे, जीरो बचे, जीरो जीरो भी कभी बचता है, ठीक है, तो यानी कि वही दिन होगा, गुरुवार ही होगा। जीरो भी बचता है तो आप कंफ्यूज ना होइएगा, ठीक है। अगर जो जीरो बचेगा तो गुरुवार ही होगा। और इसमें एक दिन बचा, दो दिन बचा, तीन दिन बचा, जितना दिन बचता है उसको हम गुरुवार यानी कि जो दिन दिया रहता है उसमें हम जोड़ लेते हैं। तीन दिन जोड़ेंगे, रविवार इसका राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों इसमें और भी क्वेश्चन है, उसको मैं नेक्स्ट पार्ट में करा दूंगा। अगर दोस्तों आपको किसी विशेष चैप्टर में प्रॉब्लम है तो उस चैप्टर का नाम भी आप।